Hello everyone, welcome back to the current affairs session of helloscholar. आज हम जानेंगे 26 नवंबर के current affairs. तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है? Constitution day is celebrated on 25 November, 26 November, 26 January और 22 नवंबर। इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों? 26 नवंबर। जी हाँ, करेक्ट। 26 नवंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन डे, यानी कि संविधान दिवस। 2015 में ये डिसाइड किया गया कि हम कॉन्स्टिट्यूशन डे जो है वो 26 नवंबर को सेलिब्रेट किया करेंगे। 26 नवंबर को क्या हुआ, हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन एडॉप्ट किया। Our constitution was adopted on 26 November 1949. 26 जनवरी 1950 में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन केम इनटू फोर्स। ठीक है, इसलिए हम कॉन्स्टिट्यूशन डे जो है वो 26 नवंबर को सेलिब्रेट करते हैं। Doctor B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar chairman थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के और इनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Father of Indian constitution. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? Recently India won the vice presidency of International Electrotechnical Commission. International Electrotechnical Commission की वाइस प्रेसिडेंसी इंडिया को मिल गई है। Who will represent India as the vice president of IEC? अब बताइए इंडिया की तरफ से वाइस प्रेसिडेंट कौन बनेंगे आईईसी की प्रेसिडेंसी? वाइस प्रेसिडेंसी तो मिल गई है। <clears throat> धर्मेंद्र प्रधान, विमल महेंद्रू, एस जयशंकर, प्रमोद कुमार तिवारी। सो विमल महेंद्रू, विमल महेंद्रू जो है वो बनेंगे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ आईईसी, यानी कि इंटरनेशनल टेक्नो इलेक्ट्रो टेक्निकल कमीशन के वाइस प्रेसिडेंट। ये कमीशन बेसिकली क्या करती है, ये एक बॉडी है जो कि स्टैंडर्ड्स सेट करती है, यानी कि स्टैंडर्ड सेट करती है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और उन सबसे रिलेटेड जो टेक्नोलॉजी होती है ना, उन सब के स्टैंडर्ड्स को ये सेट करती है सबके लिए। मतलब पूरा जो देश है, हर देश जो है वो मानता है। बहुत सारे लोग इसमें, हर देश से लोग आते हैं इस, इस कमीशन का मेंबर है, डिसाइड करते हैं कि क्या स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, फिर पूरी दुनिया में वही स्टैंडर्ड्स फॉलो करे जाते हैं। स्टैंडर्डाइजेशन मैनेजमेंट बोर्ड, ये बोर्ड क्या करता है, ये करता है जो टेक्निकल पॉलिसी मैटर्स होते हैं उन सबको ये बोर्ड जो है वो देखता है, स्टैंडर्डाइजेशन मैनेजमेंट बोर्ड। फाइन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है?
The Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar is given to the artist below the age of 40 years. Who select Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar winner? इस पुरस्कार के विजेता को कि ये होगा पर्टिकुलर पर्सन, तो फिर उसको कौन चूज करता है? संगीत नाटक अकादमी, प्रेसिडेंट साहित्य कला अकादमी और कमिटी फॉर्म्ड बाय पीएमओ। <clears throat> संगीत नाटक अकादमी जो है वो सिलेक्ट करती है लोगों को कि इन इन लोगों को हम उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार देंगे। ये दिया जाता है below the people of artist of below the age of 40 years, ताकि जो यंग टैलेंट है हम उसे रिकॉग्नाइज कर सके और एनकरेज कर सके। 102 लोगों को अभी तक सिलेक्ट किया गया, आ, सिलेक्ट किया गया फॉर द ईयर 2019, 2019, 2020, 2021, इन तीनों सालों के विनर्स को सिलेक्ट किया गया। और नवंबर छः, छः, छः से लेकर 8 नवंबर तक मीटिंग चली थी जनरल काउंसिल की इस एकेडमी की, और फिर उन्होंने, अ, जो विनर्स हैं उनको सिलेक्ट किया। बट एक साल के लिए नहीं है, ये पिछले 3 साल के विनर्स को सिलेक्ट किया गया, 2019, 2020, 2021। और ऐसा भी नहीं है कि ये रीजनल स्पेसिफिक है, पूरे दुनिया से लोगों, पूरे, अ, देश से लोगों को सिलेक्ट किया जाता है, पूरे देश से लोगों को चुना जाता है कि इन इन आर्टिस्ट को ये अवार्ड मिलेगा। सो, जैसे कि हम देख सकते हैं कि 19 आर्टिस्ट जो हैं उनको चूज़ किया गया है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से बिलोंग करते हैं, जैसे अरुणाचल प्रदेश से, असम से, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, सिक्किम एंड त्रिपुरा से। ठीक है, तो यू कैन से कि जो एनकरेजमेंट है वो बराबर का है हर एक रीजन का। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ नॉर्दर्न इंडिया को ज़्यादा इनकरेज किया जा रहा है या फिर सदर्न इंडिया को ज़्यादा इनकरेज किया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Next question very important, in which Indian state Digital India startup hub has been inaugurated to ensure vibrant startup and innovation ecosystem? तो कौन से इंडियन स्टेट में डिजिटल इंडिया स्टार्टअप हब को इनॉग्रेट किया गया, यानी उसका उद्घाटन किया गया, इस वजह से बनाया गया ताकि इंडिया का जो स्टार्टअप एंड इनोवेशन इकोसिस्टम है उसको हम कैसे एनकरेज कर सकें, हम कोशिश करें कि जो स्टार्टअप और इनोवेशन का जो इकोसिस्टम है वो और भी ज़्यादा वाइब्रेंट और भी ज़्यादा अच्छा हो। दिल्ली में इनॉग्रेट किया गया, गुजरात में इनॉग्रेट किया गया, कर्नाटका में इनॉग्रेट किया गया या फिर तमिलनाडु में इनॉग्रेट किया गया। बताइए बच्चों कहाँ पे किया गया? So it has been inaugurated in Karnataka. Karnataka में इसको इनॉग्रेट किया गया है। ठीक है, कर्नाटका में कहाँ? कर्नाटका में software technology park of India, ठीक है, जो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है इंडिया का, वहाँ पर उसको इनॉग्रेट किया गया। अब हम देखते हैं कि ये जो पार्क है ना वो सिक्सटी थर्ड पार्क है इंडिया का।
Sixty third technological software technology park है इंडिया का। एंड फिफ्थ इन कर्नाटका, अकेले कर्नाटका में चार आ, मतलब अकेले कर्नाटका में पांच टेक्नोलॉजिकल पार्क हैं, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजिकल पार्क। ये बेसिकली क्या करते हैं, ये इंस्टीट्यूट जो है वो डील करता है सॉफ्टवेयर को एक्सपोर्ट करने में, कौन कौन से सॉफ्टवेयर ऐसे डेवलप होंगे, डेवलप हो चुके हैं जिनका एक्सपोर्ट किया जा सकता है या किया जाएगा, इसके लिए, ठीक है। Software technological park of India. अभी तक अगर हम उसकी स्टार्टअप्स की बात करें, स्टार्टअप इकोसिस्टम की बात करें, तो बच्चों इंडिया में एटी थाउजेंड स्टार्टअप्स हैं, मोर देन एटी थाउजेंड स्टार्टअप्स हैं और more than one hundred and seven unicorn companies हैं। One hundred and seven unicorn companies, unicorn companies क्या होती हैं? वो कंपनी जिनका वैल्यूएशन वन बिलियन से ज़्यादा का होता है without listing in the stock market, ठीक है। स्टॉक मार्केट में नहीं लिस्ट किया गया बट स्टिल उनकी जो वैल्यूएशन है it is of one, it is of more than one billion. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? India is celebrating hundred and first birth anniversary of father of white revolution in India. India जो है अभी hundred and first birth anniversary celebrate करी है फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन का। Who is known as the father of white revolution in India? किसको हम कहते हैं father of white revolution? M S Swaminathan, Verghese Kurien, Kurien, Hari Hira Lal Chaudhary, Sam Pitroda. So बच्चों वर्गीसी, वर्गीसी इनका नाम है, ये फाउंडर है अमूल के, इनको कहा जाता है father of white revolution. White revolution जो है, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो, milk, it is related to white revolution is related to milk. इनकी हंड्रेड एंड फर्स्ट बर्थ एनिवर्सरी अब हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। इनका निधन हो चुका है, ऑब्वियस ही बात है, जैसा आप देख सकते हो कि बर्थ एनिवर्सरी हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। <clears throat> तो इन्होंने बेसिकली किया क्या था, पहले ना इंडिया में मिल्क जो है वो सफिशेंट नहीं था, इनसफिशेंट था। इन्होंने ऐसी पॉलिसीज़ लेकर आए, ऐसे मेथड्स लेकर आए कि इंडिया को वर्ल्ड का लार्जेस्ट सेल्फ सफिशेंट जो सेल्फ सफिशेंट कंट्री बना दिया, जिसको कि मिल्क के लिए किसी भी कंट्री पर डिपेंडेंट होने की ज़रूरत नहीं है। मिल्क जो है वो अपना इंडिया जो है वो खुद प्रोड्यूस कर सकता है। पहले इंडिया में ना, इंडिया में मिल्क जो है वो इनसफिशेंट हो गया था, यानी कि उसकी जो प्रोडक्शन थी वो इतनी अच्छी नहीं थी, इतनी ज़्यादा मात्रा में नहीं थी कि इंडिया को पूरी तरीके से मिल्क जो है वो मिल सके। अब मिल्क जो है वो बहुत ऐसा, ऐसी चीज़ है जिसको आप इंपोर्ट नहीं कर सकते, वो जल्दी से ख़राब हो जाता है, राइट। तो आपको इंडिया में कुछ ना कुछ ऐसा सोल्यूशन लाना पड़ेगा, ठीक है।
अब लाना तो पड़ेगा, बट अब कैसे लेकर आए? तो इन्होंने अमूल को found, in he is the founder of Amul, इन्होंने अमूल को फाउंड किया। फिर इन्होंने क्या किया, ऐसे पॉलिसीज़ लेकर आए कि जो फार्मर्स, जो डेली, जो डेयरी प्रोड्यूसर्स हैं उनकी कम्युनिटी बनाई, इस तरीके से पॉलिसीज़ बनाए और फिर उनको पूरा अधिकार दिया गया कि वो जैसे काम करना चाहते हैं वैसे वो काम कर सकते हैं। धीरे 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 क्या हुआ, हमने देखा कि तीस साल के अंदर, तीस साल के अंदर अंदर जो हमारा मिल्क प्रोडक्शन था इंडिया का वो अचानक से डबल हो गया और सफिशेंट हो गया। सेल्फ सस्टेनिंग इंडिया जो डेयरी फार्मिंग इंडस्ट्री है ना, वो इंडिया की लार्जेस्ट सेल्फ सस्टेनिंग इंडस्ट्री है। And father of white revolution, white revolution is associated, associated with the milk revolution. Verghese Kurien is known as the father of white revolution. Fine. इस साल हम सेलिब्रेट क्या कर रहे हैं, अमृत आज़ादी का अमृत महोत्सव सेलिब्रेट कर रहे हैं। 75 ईयर्स हम सेलिब्रेट करते हैं इंडिया की इंडिपेंडेंस की, है ना। तो 26 नवंबर यानी कि आज के दिन क्या है, एक कॉन्फ्रेंस और एक बहुत अच्छा सा सेलिब्रेशन इन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया गया है। बहुत सारे इवेंट्स होंगे डेज़ में, कर्नाटका में इसको ऑर्गेनाइज़ किया गया है। इस इवेंट में क्या-क्या किया जाएगा, क्या-क्या होगा। गोपाल रत्न अवार्ड जो है वो भी दिया जाएगा। मैंने आपको पहले बताया था कि गोपाल रत्न अवार्ड किन चार कैटेगरीज में दिया जाता है परसों के करंट अफेयर में, आई थिंक यस। फिर किन किन लोगों को दिया गया। तो करंट अफेयर से अगर आप डेली अपडेटेड रहोगे ना तो आपको पता रहेगा कि एक इवेंट दूसरे इवेंट से रिलेटेड ही है, अचानक से कुछ नया सा नहीं आ जाता है। कोई मीटिंग हो जाती है, कोई डे हम सेलिब्रेट करते हैं, कुछ कोई विनर होता है, किसी को अवार्ड्स दिए जाते हैं, तो all these things are interconnected with each other, एक दूसरे से कनेक्टेड रहती है। नाउ अब हम देखते हैं जो बाकी हमारे ऑप्शंस हैं वो देख लेते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगी कि उस दिन क्या-क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है। एम एस स्वामीनाथन, इसको हम बोलते हैं father of green revolution. Hiralal Chaudhary, इनको हम बोलते हैं father of induced breeding of carp, यानी फिशेस, फिश होती है उसकी ब्रीडिंग के लिए इन्होंने मतलब उन्होंने टेक्निक, टेक्निक जो है वो डेवलप करी थी कि हम कैसे ही घर में ही अपने जो फिशेज़ हैं उनको ब्रीड कर सकते हैं। अगर हमारा छोटा सा फिशरी फार्म है तो हम उसको कैसे अच्छा बना सकते हैं। Sam Pitroda is known as the India's computer and IT revolution father, बोल father of India's computer and IT revolution है ये। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन है, हमारा ग्रीन रेवोल्यूशन क्या है, वाइट रेवोल्यूशन क्या है, गोल्ड रेवोल्यूशन क्या है। अगर आप इनसे अपडेटेड रहोगे तो पेपर में दो चार क्वेश्चन जो है वो आपको आसानी से बन जाएंगे। नाउ ये जो इवेंट है ना, इस इवेंट में मैंने आपको बताया कि कर्नाटका में इसको, इस इवेंट को ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा। इस इवेंट में ले किया गया है the government, the minister of state for fishery animal husbandry and dairy. ये क्या करेंगे, he will lay the foundation stone of training facilities centre at At the Central Frozen Semen Production Training Institute. यहाँ पर he will lay the foundation stone of the advanced training facility, जहाँ पर बोवाइन आईवीएफ इन आईवीएफ का मतलब क्या होता है, इनविट्रो फर्टिलाइजेशन एक्टिविटी, ये भी परफॉर्म की जाएंगी। कहाँ पे? Central Cattle Breeding Farm, that is also in Karnataka. ये सारी चीज़ें लेकर आ रहे हैं आज के दिन में, ये सारे इवेंट्स जो है वो होंगे। एक बुक भी लॉन्च करी जाएगी उनकी जीवनी पर, लाइफ पर, कि वो किस तरीके से उन्होंने एक किस तरीके से वो वाइट रेवोल्यूशन लेकर आए। मिल्क एडल्टरेशन पे आजकल हम देख रहे हैं कि मिल्क भी बहुत ज़्यादा अडल्टरेटेड हो गया है ना, मिल्क में भी हमें बहुत ज़्यादा मिलावट देखने को मिलती है, तो उसके ऊपर भी एक बुकलेट जो है वो लॉन्च करी जाएगी। Minister of State for Fisheries and Animal Husbandry and Dairy, इन्होंने ये इनॉग्रेट करेंगे एनिमल क्वारंटाइन सर्टिफिकेशन सर्विस। ये सर्विस क्या करेगी? ये सर्विस जो है, this service will be equipped with the online clearance system, यानी कि अब आपको जो क्लियरेंस है वो ऑनलाइन मिल जाया करेगा। किसके लिए? For import of livestock produce products and livestocks in due course, मतलब बहुत ही जल्दी आपको क्लियरेंस, क्लियरेंस जो है वो मिल जाया करेगा, ताकि इस ये जो सेक्टर है इकोनॉमी का, ये भी बहुत हसल फ्री ग्रोथ जो है वो हो सके। क्योंकि हम देखते हैं कि क्लियरेंस में ना टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो जाता है, है ना, टाइम लग जाता है बहुत सारी चीज़ों को क्लियर होने में। Now next question, India's first ever night sky sanctuary is being set up in Ladakh by which organisation? हमने ये क्वेश्चन पहले भी पढ़ा था कि लद्दाख में first ever night sky sanctuary जो है वो बनाई जाएगी, ठीक है। यानी कि हम टेलीस्कोप होंगे, बहुत सारे ऐसे एक्टिविटीज़ होंगी, टेलीस्कोप्स होंगे जिनसे हम देखेंगे, हम जो स्काई है उसको देखेंगे, प्लैनेट्स को देख सकते हैं, गैलेक्सीज़ को देख सकते हैं। तो वो होता है नाइट स्काई सेंचुरी में। इसको सेटअप कौन करेगा? ISRO, DRDO, CSIR यानी the Council of Scientific Research and Industrial Scientific and Industrial Research, Department of Science and Technology DST। इस सेंचुरी को कौन बनाएगा, कौन ऑर्गेनाइजेशन है जो इस सेंचुरी को बनाएगी? सो, बच्चों, Department of Science and Technology, Department of Science and Technology जो है ना वो बनाएगी इस नाइट नाइट स्काई सेंचुरी को। कहाँ पर है? लद्दाख में। आप बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है कि ये कहाँ पर है, because this is the first ever night sky sanctuary in Ladakh. इससे क्या होगा? एस्ट्रो टूरिज्म हमारा बढ़ेगा उस रीजन का, है ना।
उस रीजन में जो है और भी ज़्यादा टूरिस्ट हैं वो आया करेंगे। एस्ट्रो टूरिज़्म के साथ साथ क्या है, टूरिज़्म भी इंक्रीज़ होगा। जो डी एस टी है that is stands for the department of science and technology, ये आता है ministry of science and technology के अंडर। इस डिपार्टमेंट को सेटअप किया गया था मई 1971 में, ताकि हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी के न्यू एरियाज़ को एक्सप्लोर कर सकें और हम ये जो, ये जो डिपार्टमेंट है ये पार्टिसिपेट करता है इंडिया में जो कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, अब्रॉड में जो कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, एक्सपेरिमेंटल वर्क्स होते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजिकल फील्ड में, ताकि इंडिया भी ग्रो कर सके। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Indian Ocean Rim Association was held at New Delhi, Kathmandu, Dhaka और बाली। कहाँ पर इस ऑर्गेनाइज, ये जो एसोसिएशन है इसकी मीटिंग हुई है अभी? So it be, it is being held in Dhaka. Dhaka is in Bangladesh. यहाँ पर इसकी मीटिंग हुई है। एसोसिएशन क्या है ये? The Indian association, Indian Ocean Rim Association. इसकी मीटिंग कहाँ हुई? ढाका में। This was the twenty second council of, this is the twenty second meeting of the council of ministers, यानी ट्वेंटी सेकेंड, बाईसवीं बार ये मिल रहे हैं। इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है? इंडिया ने कहा है कि इंडिया जो है वो कमिटेड है to promote peace, security and prosperity in the Indian Ocean region. Indian Ocean region जो है वो वहाँ पर इंडिया जो है वो कमिटेड है कि वो पीस एस्टैब्लिश करेगी, प्रॉस्पेरिटी एस्टैब्लिश करेगी इंडियन ओशन रीजन में, plus Pacific, Indo Pacific region जो है ना वहाँ पर भी। फाइन, इंडिया ने, इंडिया ने क्या कहा है वो आपको पता होना चाहिए। इंडिया का क्या एम है वो भी आपको पता होना चाहिए। इंडियन डेलीगेशन को किसने लीड किया था? Doctor Rajkumar Rajan Singh. Fine, doctor Rajkumar Rajan Singh. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which Indian city will host G twenty Sherpa meeting in India from fourth to seventh December? यानी कि जो शेरपाज होते हैं ना, शेरपाज क्या होते हैं? वो लीडर्स जो कि अपनी अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो होते हैं शेरपा। तो जी ट्वेंटी के जो शेरपा हैं उनकी एक मीटिंग होनी है, उनकी एक मीटिंग, ये इनिशियल मीटिंग है जो फाइनल मीटिंग, फाइनल मीटिंग से पहले होती है। ये कौन से सिटी में होगी? लखनऊ में होगी, उदयपुर में होगी, नोएडा में होगी या भोपाल में होगी? बताओ। ये होगी सिटी ऑफ लेक्स में, यानी कि उदयपुर। उदयपुर को सिटी ऑफ लेक्स कहा जाता है। यहाँ पर ये मीटिंग होगी। और इंडिया के शेरपा कौन है? इंडिया के शेरपा हैं अमिताभ कांत। इंडिया के शेरपा कौन है? Amitabh Kant is the Sherpa, G twenty Sherpa from India. ये सीईओ थे पहले नीति आयोग के, बट अब क्या है, ये शेरपा हैं जी ट्वेंटी मीटिंग के। Next question, Recently Prasar Bharati celebrated silver jubilee of its establishment. Who is the CEO of Prasar Bharati? Prasar Bharati के सीईओ कौन हैं? शशि शेखर वेमपति, गौरव द्विवेदी, जवाहर सिरकार, मयंक कुमार अग्रवाल। चार ऑप्शन है बच्चों, आपको बताना है कि सीईओ ऑफ प्रसार भारती कौन है। गौरव द्विवेदी। गौरव द्विवेदी को सीईओ चूज किया गया है प्रसार भारती का। किसने? हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने। ये अपॉइंट करती हैं, ये अपॉइंट करती हैं CEO of the Prasar Bharati. इन्होंने अपॉइंट किया है for the year, for the five years, यानी जो कार्यकाल है वो होता है पाँच साल का, ठीक है। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1997 में। सिल्वर जुबली बोले तो 25 इयर्स, तो इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1997 में by the act of parliament, यानी पहले एक पार्लियामेंट में एक्ट पास किया गया, फिर इसको एस्टैब्लिश किया गया। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, इसके खुद का, इसका खुद का रूल्स एंड रेगुलेशन, बेसिकली हम बोलते हैं इसका खुद का कॉन्स्टिट्यूशन है, खुद का रूल्स एंड रेगुलेशन है। इसमें क्या चीज़ें हैं, इसमें दूरदर्शन, दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो जो है ना उसके चैनल जो है वो आता है, और दूरदर्शन इसके अंडर आता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the International Day for the Elimination of Violence Against Women is observed on November 25, 24, 26 और 27। हम International Day for Elimination of Violence Against Women कब सेलिब्रेट करते हैं बच्चों? हम सेलिब्रेट करते हैं इसको ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं, यानी कि कल हमने इस डे को सेलिब्रेट किया। ये डे किसने बनाया? यूएन ने बनाया। कि यूएन ने क्यों बनाया? क्योंकि to pay tribute Mirabal sisters थी, डोमेशियन, डोमी, डोमिनिशियन रिपब्लिक एक्टिविस्ट थी, इनका मर्डर कर दिया गया था। ऑर्डर पे किसने ऑर्डर किया था? रफाल ट्रुजिलो ने ऑर्डर कर दिया था कि इनको मार देना चाहिए 1960 में, और उन्होंने उनको मार दिया था। वो एक्टिविस्ट थी बेसिकली। फिर यूएन ने डिसाइड किया 1993 में कि हम नाइन, हम, अ, ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को सेलिब्रेट करेंगे, मनाएंगे क्या? International Day for the Elimination of Violence Against Women इस दिन। अब उसका काम क्या है, इस डे पे हम क्या करते हैं, इस डे पे हम अवेयरनेस फैलाते हैं, यानी कि हम लोगों को अवेयर करते हैं about the gender based violence against women, यानी कि because just because they are women उनके अगेंस्ट कितना ज़्यादा वॉयलेंस होता है। They are not treated equally with the men, and in fact men also thinks in many aspect that we are liable to do many things that women are not. मतलब वुमेन को, एक औरत को अधिकार नहीं है वो सारे काम करने का, वो सारी बातें कहने का, वो सारे एक्ट परफॉर्म करने का जो कि एक मेन कर सकता है। But it but it is not so. Men and women are equal by the birth only. मतलब जब से वो पैदा तब से बराबर होते हैं, उसमें कोई डिफरेंस तो होता नहीं। जो काम आदमी कर सकता है वो काम औरत भी कर सकती है, बट स्टिल उनको कमज़ोर समझा जाता है और वॉयलेंस होता है। नाउ इस डे का थीम क्या था, बहुत इंपॉर्टेंट है। थीम क्या है? यूनाइट, ठीक है, unite activism to end violence against the women and girl. और तो और बच्चियों के अगेंस्ट जो वुमेन होता है, छोटे छोटे बच्चियाँ होती हैं, उनको हम उनको कई बार क्या होता है कि किडनैप करके बेगिंग में लगा दिया, किडनैप करके प्रोस्टिट्यूशन में लगा दिया, किडनैप करके एक्सपोर्ट कर दिया। बहुत सारे ऐसे इलीगल ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, बहुत सारी ऐसी इलीगल एक्टिविटीज़ जो हैं वो होती हैं। So we need to unite, हमें साथ में आने की ज़रूरत है, एक्टिविज़म लाने की ज़रूरत है, ताकि हम वॉयलेंस अगेंस्ट वुमेन और गर्ल को ख़त्म कर सकें। So that's all for this video. I hope you guys like the video. Kindly like, share, comment and subscribe to our channel. Join our Telegram channel for the latest job vacancy updates, current affair PDFs and exam related content. Thank you everyone. And if you have any feedback, you can give us in the comment section.